अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to the channel Code Depth. तो आज हम लोग चैप्टर टू को स्टार्ट करने जा रहे हैं और चैप्टर टू जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि कंडीशनल स्टेटमेंट हमारा दूसरा चैप्टर होगा, उसको हम डिस्कस करेंगे। तो चैप्टर वन हमारा प्रॉपर कंप्लीट हो चुका है। उसके अंदर जितना भी जावा का इंट्रोडक्शन था, जावा के बेसिक थे, डाटा टाइप वेरिएबल क्या होते हैं और जावा को क्यों बनाया गया, सी, सी प्लस प्लस और जावा में क्या डिफरेंस है, वो बेसिक चीज़ें थी, वो हमने देख लिया। अब हम देखने जा रहे हैं कि कंडीशनल स्टेटमेंट हमारे पास क्या होता है और इसकी डिफरेंट टाइप्स होती हैं, वो क्या होती हैं, उनको डीपली डिस्कस करेंगे। तो उठा लें अपने कॉपी पेन और स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो हमें पता होनी चाहिए कि कंडीशनल स्टेटमेंट होती क्या है। तो व्हाट वाला पार्ट डिस्कस करते हैं कि यार ये कंडीशनल स्टेटमेंट हम क्यों पढ़ते हैं programming लैंग्वेजेस के अंदर। तो इसकी मदद से हम अपने प्रोग्राम के फ्लो को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। By using this we can control our program. हम अपने प्रोग्राम की एग्जीक्यूशन को कंट्रोल कर सकते हैं। वो किस तरह कर सकते हैं, वो डिफरेंट टाइप्स होती हैं इसकी। तो अभी तक वो हमने डिस्कस नहीं की, फ़िलहाल इसकी डेफिनेशन समझ लो। कंट्रोल स्टेटमेंट की मदद से हम अपने प्रोग्राम के फ़्लो को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये इसकी डेफिनेशन हो गई। अब ये चीज़ आपको समझ में आनी चाहिए कि क्या होती है कंडीशनल स्टेटमेंट, ठीक है। ये समझ आ गई कि प्रोग्राम के फ़्लो को कंट्रोल करते हैं। अब किस तरह करते हैं, कौन-कौन सी चीज़ें हमें दी गई हैं जिसकी मदद से हम अपने प्रोग्राम के फ़्लो को कंट्रोल करते हैं, तो वो चीज़ अब देखते हैं। तो मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ टाइप्स ऑफ कंट्रोल स्टेटमेंट, ठीक है। तो फर्स्ट टाइप की कंट्रोल स्टेटमेंट मेरे पास कौन सी होती है, तो फर्स्ट जो मेरे पास होती है वो होती है सिलेक्शन स्टेटमेंट। सिलेक्शन स्टेटमेंट। अब ये सिलेक्शन स्टेटमेंट क्या होती है ये प्रॉपर डिस्कस करेंगे, आज ये हमारा यही टॉपिक रहने वाला है। लेकिन इसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं हमारे पास। एक तो हमारे पास आता है इफ़ कीवर्ड, ठीक है। एक हमारे पास आता है इफ़ के साथ जो आता है if else, ये सेकंड हो गया। और जो थर्ड हमारे पास आता है If else if, यानी इफ़ के बाद एल्स, एल्स के बाद फिर if else if, ये चीज़ हमारे पास थर्ड आ जाती है। और जो फोर्थ चीज़ हमारे पास आएगी वो आएगी nested if. अब nested if का क्या मतलब है? इफ़ के अंदर इफ़, जब भी कोई चीज़ किसी चीज़ के अंदर आती है तो हम उसको क्या कहते हैं, nested कह देते हैं। तो इफ़ के अंदर कोई भी चीज़, कोई भी चीज़ नहीं, इफ़ के अंदर इफ़ आएगी तो उसको क्या बोलेंगे, nested if हम बोलते हैं। उसके बाद एक जो चीज़ हमारे पास लास्ट रह जाती है वो आता है स्विच। तो ये प्रॉपर हमारे पास आता है conditional statement के अंदर, ठीक है। अब ये चीज़ समझ में आ गई। प्रॉपर कितने होते हैं, एक, दो, तीन, चार और पाँच। ये पांच हमारे पास होते हैं conditional selection statement, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। अब हमने क्या देखना है कि दूसरी टाइप हमारे पास क्या होती है। सिलेक्शन तो हमने देख ली, उसके बाद जो हमारे पास आता है वो हमारे पास आता है आइटरेटिंग, या फिर इसको बोल दो आइट्रेशन, और स्लैश लगा के मैं बोल देता हूँ क्योंकि इसको दूसरा नाम भी होता है हमारे पास लूपिंग स्टेटमेंट, ठीक है। मेरे पास ये सेकंड आ गया आइट्रेशन और लूपिंग स्टेटमेंट। अब इसका क्या मतलब है, सेकंड लेक्चर के अंदर हम लोग देखेंगे कि आइट्रेशन और लूपिंग स्टेटमेंट होती क्या है, लेकिन ये अभी इतना तो थोड़ा सा पता होना चाहिए कि ये चीज़ हमारे पास क्या होती है। आइट्रेशन और लूपिंग स्टेटमेंट वो चीज़ होती है कि मैं चाहता हूँ कि मेरे प्रोग्राम का ये स्पेसिफिक कोड मैं उसे प्रोवाइड कर देता हूँ कि फॉर एग्जांपल टेन टाइम एग्जीक्यूट हो, तो उसके लिए मेरे पास आता है आइट्रेशन या फिर लूपिंग स्टेटमेंट। हम एक लूप लगा देते हैं, हमें कितनी आइट्रेशन करनी है वो मैं डिफ़ाइन कर देता हूँ। तो उसके अंदर कितनी चीज़ें आती हैं मेरे पास, एक तो मेरे पास आता है फॉर लूप, ठीक है, एक मेरे पास आता है वाइल लूप, एंड थर्ड जो हमारे पास आता है do while loop, और फोर्थ भी हमारे पास एक होता है फॉर ईच लूप, जो कि ज़्यादातर लोग इसको डिस्कस नहीं करते क्योंकि ये कलेक्शन फ्रेमवर्क के अंदर ज़्यादा यूज़ होता है। तो इस वजह से ये हमारे पास फोर्थ भी लूप इसके अंदर आता है फॉर ईच लूप। तो ये हमारे पास आ गया आइट्रेशन या फिर लूपिंग स्टेटमेंट के अंदर। अब थर्ड हमारे पास conditional statement कौन सी होती है उस चीज़ को डिस्कस करते हैं। तो थर्ड की बात करते हैं। थर्ड आता है हमारे पास जंप स्टेटमेंट।
अब जंप स्टेटमेंट का क्या मतलब है? फॉर एग्जांपल जिस तरह रियल वर्ल्ड में देखें जंप, अब जंप का क्या मतलब है? मैं चाहता हूँ कि मेरा प्रोग्राम यहाँ से जंप करके किसी और स्टेटमेंट में चला जाए, तो वहाँ पे मैं किस चीज़ को यूज़ करता हूँ? जंप स्टेटमेंट का। फॉर एग्जांपल ये मेरे प्रोग्राम का फ्लो चल रहा है और मैं क्या कहता हूँ, मेरा प्रोग्राम यहाँ से जंप करके यहाँ पे चला जाए या फिर यहाँ से जंप करके यहाँ पे चला जाए, तो उस चीज़ के लिए मैं क्या यूज़ करता हूँ? जंप स्टेटमेंट। अब जंप के लिए कौन से कीवर्ड दी गए हैं उस चीज़ को डिस्कस करते हैं। तो जंप के लिए जो पहला कीवर्ड दिया गया है वो हमारे पास है ब्रेक, ठीक है। जो सेकंड हमारे पास दिया गया है वो है कंटिन्यू, एंड थर्ड जो हमारे पास है रिटर्न, ठीक है। एक फोर्थ भी होता है जो हमारे पास, वो असेंबली लैंग्वेज या फिर सी के अंदर होता था, गो टू स्टेटमेंट। अब गो टू स्टेटमेंट Java के अंदर नहीं होती। गो टू का मतलब क्या होता था? फॉर एग्जांपल जिस तरह नाम से ही पता चल रहा है गो टू, वहाँ पे मैं डिफाइन कर देता था, वहाँ पे चले जाओ तो वो वहाँ पे चला जाता था। लेकिन ये Java के अंदर क्यों नहीं है? ये हमारे प्रोग्राम को काफ़ी मुश्किल बना देता है, तो इस वजह से हमारे पास ये असेंबली लैंग्वेज के अंदर बहुत ज़्यादा यूज़ होता था। लेकिन आजकल की जितनी भी लैंग्वेजेस हैं उसमें बहुत कम यूज़ होता है और Java के अंदर तो ये है भी नहीं, ठीक है। अब ये प्रॉपर किस तरह काम करते हैं ये हम अपने इसी के लेक्चर में देखेंगे जब हम डिस्कस करेंगे। अब हम डिस्कस करते हैं कि हमारे पास जिस तरह हमने ये डिस्कस किया conditional स्टेटमेंट में, हमारे पास डिफरेंट टाइप की conditional स्टेटमेंट होती हैं। जिस तरह मैंने देखा यहाँ पे मैंने आपको बताया कि मेरे पास सिलेक्शन स्टेटमेंट होती है, सिलेक्शन के अंदर मेरे पास इफ़ होता है, if else होता है, if else if होता है और nested if होता है, उसके बाद मेरे पास स्विच होता है, ठीक है। ये यहाँ पे इफ़ नहीं है, इफ़ इसके साथ है। तो यहाँ पे स्विच हमारे पास ये क्या होता है, ये सारी चीज़ें अब इनके सिंटैक्स को देखेंगे और ये किस तरह प्रैक्टिकल हम परफॉर्म कर सकते हैं उस चीज़ के बारे में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले सबसे पहले आप देखें कि इफ़ मैं किस तरह से यूज़ करता हूँ, ठीक है। अब इफ़ के बारे में समझने वाले हैं। इफ़ का सिंटैक्स देखो, सिंटैक्स मेरे पास आ गया। यहाँ पे मैं लिखता हूँ यहाँ पे इफ़ का कीवर्ड, याद रखना ये इफ़ का कीवर्ड लिखना लाजमी है। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ कोई भी कंडीशन। अब यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना, ये जो मैं कंडीशन यहाँ पे लगाता हूँ वो हमेशा बुलियन वैल्यू रिटर्न करती है। बुलियन का क्या मतलब है, जिस तरह हमने डाटा टाइप देखी थी तो वहाँ पे मैंने बुलियन बताया था, बुलियन में दो ही वैल्यू पॉसिबल होती हैं उसकी, या फिर ट्रू या फॉल्स।
बूलियन वैल्यू रिटर्न करेगी जो मैंने कंडीशन यहाँ पे दी। फॉर एग्जांपल अभी के लिए देख लो कि अगर मैंने कह दिया अगर a equal to be हुआ तो ये वाली स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगी, ये वाली। इसके अंदर मैं कुछ भी कोड लिख दूंगा। फॉर एग्जांपल मैंने प्रिंट कर दिया a equal to, a equal to B, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ब्रैकेट को क्लोज़ कर दी और ये ब्रैकेट मेरे पास आ गई इफ़ की ब्रैकेट्स। तो ये प्रॉपर सिंटैक्स होता है इफ़ का। अब समझते हैं कि if else क्या होता है, ठीक है, बहुत ही आसान है। अब यहाँ पे देखना, जिस तरह इफ़ था हमारे पास, उसकी थोड़ी सी एडवांस फॉर्म आ जाती है if else. देखो इसका मतलब क्या है, मैं यहाँ पे सिंटैक्स लिख देता हूँ। यहाँ पे मैंने लिखा था इफ़ का कीवर्ड वहाँ पे भी था, यहाँ पर भी है। यहाँ पे मैंने लिखा था कंडीशन, वहाँ पे भी था और यहाँ पर भी है। ये रिटर्न करता था बूलियन वैल्यू, ठीक है। यहाँ पे मैं कुछ कोड लिख देता था, अगर ट्रू हुआ तो यहाँ पे आ जाएगा। अब ये कंडीशन क्या रिटर्न करता था, मुझे बूलियन वैल्यू रिटर्न करता था। अब वो बूलियन वैल्यू अगर ट्रू निकलती थी तो मेरे पास यहाँ पे ये आता था, यहाँ पे जो भी कोड मैंने लिखा होता था ये एग्जीक्यूट हो जाता था। अब अगर ये वैल्यू फॉल्स होती थी तो उसको हैंडल करने के लिए कोई भी वे हमारे पास नहीं था। अब उसकी एडवांस फॉर्म में क्या क्या आया कि इफ़ के साथ एल्स को यूज़ कर लो और यहाँ पे मैं कुछ कोड लिख देता हूँ और इसकी ब्रैकेट मैं क्या करता हूँ, क्लोज़ कर देता हूँ। अब ये प्रोग्राम किस तरह से काम करेगा, अगर ये वैल्यू ट्रू होती है तो ये वाला एग्जीक्यूट होगा, अगर ये वैल्यू फॉल्स हो जाती है तो ये क्या करेगा, एल्स पार्ट के अंदर जाएगा और उस कोड को एग्जीक्यूट कर देगा हमेशा के लिए। क्योंकि हमारे पास अगर ये वैल्यू ट्रू हो जाती है तो इधर जाएगा, अगर वैल्यू फॉल्स हो जाती है तो एल्स पार्ट के अंदर जाएगा और इसको एग्जीक्यूट कर देगा। अब हमारे पास ये वे आ चुका है, अगर ट्रू आई तो इस तरफ चले जाओ, अगर फॉल्स आई तो इस तरफ चले जाओ, ठीक है। ये दूसरा वे हो गया हमारे पास if else का। अब if else क्या होता है, इफ़ क्या होता है, अगर ये चीज़ हुई तो ये कर देना, अगर ये चीज़ ना हुई तो एल्स वाले पार्ट में चले जाना, वो एग्जीक्यूट जो भी कोड है उसको एग्जीक्यूट कर देना। तो ये था हमारे पास if else वाला पार्ट। अब हम देखते हैं कि if else if का क्या मतलब है। If else if, अब इस चीज़ का क्या मतलब है, कहीं जगह पे आप ये भी देखेंगे कि ये वाला सिंटैक्स यूज़ हो रहा होता है। अब इस चीज़ का क्या मतलब है, जिस तरह मैंने यहाँ पे लिख दिया इफ़ कंडीशन, ठीक है, यहाँ पे ये कोड आ गया मेरे पास। अब ये else if, ठीक है, यहाँ पर भी मेरे पास कंडीशन आ जाती है, ठीक है, और यहाँ पर ये आ जाती है। अब वहाँ पे क्या होता था, अगर इफ़ वाली कंडीशन ट्रू हो जाती है तो वो डायरेक्ट चला जाता था एल्स पार्ट के अंदर, ठीक है, वो डायरेक्ट एल्स पार्ट के अंदर, यानी कि अगर फॉल्स हो जाती है डायरेक्ट जाता था एल्स पार्ट के अंदर, ठीक है। अगर ये कंडीशन ट्रू हो जाती थी तो वो एल्स पार्ट के अंदर न, जाता ही नहीं था, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है कि अगर मेरे पास इफ़ की कंडीशन ट्रू भी हो जाती है तो वो else if को चेक लाजमी करेगा, ठीक है। और इसको हम ये भी कहते हैं लैडर इफ़, क्योंकि बहुत सारे इफ़ बनते जाते हैं, if else if, if else if, इस तरह, तो मैं इसको लैडर इफ़ भी बोल देता हूँ, ठीक है। तो ये इस तरह से काम कर रहा होता है हमारे पास। उसमें क्या होता था, अगर इफ़ की कंडीशन ट्रू हो जाती थी तो एल्स पार्ट के अंदर जाता भी नहीं था, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, अगर कंडीशन ट्रू हो भी जाती है तो else if के अंदर लाजमी जाएगा। अब समझते हैं कि हमारे पास nested if क्या होता है, ठीक है। हमने तीन किस्म के समझ लिए, इफ़ समझ लिया, if else समझ लिया, else if if समझ लिया, ठीक है। अब हमने फोर्थ देखना है कि ये हमारे पास nested if हमारे पास क्या होता है। मैंने आपको स्टार्ट में बताया था कि जब भी इफ़ के अंदर इफ़ आ जाए तो हम उसको क्या बोलते हैं, nested if. अब इसका क्या मतलब है, यहाँ पे मैं कुछ भी कंडीशन लिख दूंगा, ठीक है, और यहाँ पे मैं इसकी बॉडी के अंदर आया, इस इफ़ की बॉडी के अंदर आया मैं, फिर मैंने क्या लिख दिया, एक और इफ़ लिख दिया और कंडीशन लिख दी, यहाँ पे कुछ भी कंडीशन आ जाती है और ये एक और इसके अंदर एक और इफ़ मैंने लगा दिया और यहाँ पे मैंने कंडीशन लगा दी। अब ये प्रोग्राम किस तरह से एग्जीक्यूट होगा, ये इसकी ब्रैकेट्स हैं, ये इसकी ब्रैकेट्स हैं और ये इसकी ब्रैकेट्स आ जाती हैं, ठीक है। अब इस प्रोग्राम का फ़्लो समझ लो। ये एग्जीक्यूट होगा, अगर ये रिटर्न करता है ट्रू, फिर क्या होगा, हमारा प्रोग्राम इसके अंदर आएगा, ठीक है। ये वाली इसको चेक करेगा, अगर ये वाली हो जाती है ट्रू तो वो क्या करेगा, इसके अंदर जाएगा, फिर इसको चेक करेगा। अगर ये ट्रू हो जाती है तो इसके अंदर जाएगा, इसके अंदर जो भी कोड लिखा है उसको एग्जीक्यूट कर देगा। अगर क्या होता है कि ये चेक होती है तो ये रिटर्न करती है मुझे वैल्यू फॉल्स। अब इस केस में क्या होगा, ये वाली चेक ही नहीं होंगी क्योंकि ये इसके अंदर है और ये वाला कोड तब एग्जीक्यूट होता है जब हमारे पास ये कंडीशन हमारे पास ट्रू हो जाती है। अगर ये फॉल्स हो जाती है तो ये इसके अंदर जाएगा ही नहीं, ये इस इन दोनों कंडीशन को चेक भी नहीं करेगा। अगर फॉर एग्जांपल मेरे पास ये होता है कि ये चेक होती है और ये रिटर्न करती है ट्रू, ठीक है, ये ट्रू रिटर्न करती है, इसके अंदर जाता है और ये क्या रिटर्न करती है ट्रू, ठीक है, इसके अंदर जाएगा, ये फॉल्स रिटर्न करती है तो यहाँ पर जाएगा ही नहीं, ठीक है। ये आपको समझ आ गई। जो भी ट्रू रिटर्न करता है उसकी बॉडी में जाता है, उसको एग्जीक्यूट करता है और यहाँ पर भी वैल्यू फॉल्स आई वहाँ से ही वो वापस चला जाएगा। अगर फॉर एग्जांपल इसने ट्रू रिटर्न किया यहाँ पर जाएगा, इसने फॉल्स रिटर्न किया तो यहाँ से ही बैक हो जाएगा, इसके अंदर वाली जितनी भी स्टेटमेंट if else लगी हुई है वो उनको एग्जीक्यूट करेगा ही नहीं। तो ये था हमारे पास nested if. अब एक और होता है हमारे पास स्विच स्टेटमेंट। अब स्विच का क्या मतलब होता है? स्विच का मतलब ये होता है, यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, स्विच का सिंटैक्स देख लो कि ये हमारे पास सिंटैक्स इसका किस तरह से होता है। स्विच का कीवर्ड मैं यूज़ करता हूँ। ये जो कीवर्ड मैं कह रहा हूँ ना, ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि प्री डिफाइंड Java के, जिन्होंने Java बनाई थी उन्होंने यहाँ पे कुछ कीवर्ड्स हमें बना के दे दिए हैं। 52 कीवर्ड्स होते हैं प्रॉपर, जिनमें से दो हमारे पास नहीं होते। एक मैंने आपको बता दिया गो टू, और हमारे पास 50 कीवर्ड्स होते हैं Java के अंदर वो जो प्री डिफाइन होते हैं, उनमें से एक स्विच भी होता है हमारे पास, ठीक है। यहाँ पे मैं कुछ भी वेरिएबल लिख देता हूँ, कुछ भी वेरिएबल यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जिस वेरिएबल को मैंने चेक करना है। इसके अंदर आता हूँ तो इसके अंदर मैं लिख देता हूँ केसेस। फॉर एग्जांपल जिस तरह यहाँ पे मैंने लिख दिया केस वन और यहाँ पे मैं कॉलन लगाता हूँ, ये कॉलन का सिंबल यहाँ पे यूज़ होता है और यहाँ पे मैं कुछ भी स्टेटमेंट लिख देता हूँ, कुछ भी कोड होगा हमारे पास वो यहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाएगा। और यहाँ पे मैं लिखता हूँ ब्रेक। अब ये ब्रेक क्या होता है ये मैं जंप स्टेटमेंट के अंदर आपको प्रॉपर बताऊँगा, लेकिन ब्रेक का मतलब क्या है कि अगर ये कंडीशन ट्रू हो जाती है तो यहाँ पर ही ब्रेक कर दो, आगे वाला जितना भी प्रोग्राम है उसको एग्जीक्यूट ही ना करो, ठीक है। यहाँ पे मैं दोबारा से आपको समझा देता हूँ स्विच का क्या मतलब है। स्विच का कीवर्ड मैं यूज़ करता हूँ, उसके बाद यहाँ पे कोई भी वेरिएबल जो कि मैंने चेक करना है उसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ और यहाँ पे मेरे पास आते हैं केसेस, यहाँ पे आ जाता है केस ज़ीरो और यहाँ पे उसकी आती है स्टेटमेंट। कोई भी हमारे पास कोड होता है उसको मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, और यहाँ पे ब्रेक लगाना लाजमी है क्योंकि मैं कह रहा हूँ अगर ये वाली स्टेटमेंट ट्रू हो जाती है तो यहाँ पे इसको क्या कर दो, ब्रेक लगा दो, आगे जाओ ही नहीं। अब आता है केस वन और यहाँ पे कुछ इसकी स्टेटमेंट आ जाएगी और यहाँ पे भी ब्रेक आ जाएगा। अब देखना ये एग्जीक्यूट किस तरह होगा। एग्जीक्यूट इस तरह होगा, फॉर एग्जांपल ये मेरे पास जो कंडीशन मैंने लगाई थी, ये स्टेटमेंट ये एग्जीक्यूट हो जाती है, ये ट्रू हो जाती है, तो यहाँ पर ये जाएगा ही नहीं, ठीक है, ये वाली एग्जीक्यूट ही नहीं करेगा। अगर मैं यहाँ पे ब्रेक ना लगाता तो ये सारी की सारी जितनी भी मैंने केसेस लगाए हैं वो एग्जीक्यूट हो जाते हैं और जहाँ पे इसे ब्रेक मिलता वहाँ से ये ब्रेक लगा के रिटर्न हो जाता, ठीक है। और स्विच के अंदर हमारे पास जो एक और होता है, हमारे पास केसेस के अलावा जितने भी केसेस हैं हमारे पास इसके अंदर आ जाते हैं। इस तरह नहीं है कि एक ही आएगा दो आएंगे, जितनी भी आपकी नीड होती है उतनी केसेस हमारे पास आते हैं। और एक और होता है हमारे पास डिफ़ॉल्ट, ठीक है। अब इस डिफ़ॉल्ट का क्या मतलब है? डिफ़ॉल्ट का मतलब ये होता है, यहाँ पे ये मैं साइन लगा देता हूँ और इसके अंदर मैं कुछ कोड लिख देता हूँ। अब ये प्रोग्राम किस तरह से एग्जीक्यूट होगा ये देखना। स्विच है हमारे पास, स्विच ने कुछ भी वेरिएबल लिया हुआ है, ठीक है। इसके अंदर आएगा, अगर केस वन फॉल्स हो जाता है तो वो किधर जाएगा, इसके पास जाएगा, इसके पास जाता है। अगर केस टू भी हमारे पास फॉल्स हो जाता है, अभी मैंने ज़ीरो दिया हुआ है, ज़ीरो अगर फॉल्स हो जाता है तो ये केस वन के पास जाएगा। केस वन भी अगर फॉल्स हो जाता है तो जितने भी केसेस दी हुई हैं उनके पास जाएगा। अब अगर सारे ही केसेस हमारे पास फॉल्स हो जाते हैं तो वो क्या करेगा, बाय डिफ़ॉल्ट जो हमारे पास डिफ़ॉल्ट का कोड दिया हुआ है वो लाजमी एग्जीक्यूट होगा। अगर कोई भी स्टेटमेंट ट्रू हो जाती है तो ट्रू वाली को एग्जीक्यूट कर देगा, डिफ़ॉल्ट को इग्नोर कर देगा। अगर कोई भी स्टेटमेंट हमारे पास ट्रू नहीं होती तो उस केस में हमारे पास डिफ़ॉल्ट वाला कोड हमारे पास एग्जीक्यूट होता है।
अब यहाँ पे एक बात समझ लेना, ये जो वेरिएबल यहाँ पे मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ ना, जिस तरह मैंने आपको प्रिमिटिव और नॉन प्रिमिटिव डेटा टाइप बताई थी, अब प्रिमिटिव में देखो कौन कौन सी मैं यहाँ पे प्रोवाइड कर सकता हूँ। तो यहाँ पे देखना, मैं यहाँ पे बाइट को प्रोवाइड कर सकता हूँ, ठीक है, शॉर्ट को भी मैं प्रोवाइड यहाँ पे कर सकता हूँ, इंटीजर को भी मैं यहाँ पे प्रोवाइड कर सकता हूँ, कैर को भी मैं प्रोवाइड कर सकता हूँ, इसी तरह स्ट्रिंग को मैं प्रोवाइड कर सकता हूँ, ठीक है। एक, दो, तीन, चार और पाँच, पाँच टाइप की मैं इसके अंदर एज अ वेरिएबल यूज़ कर सकता हूँ, लेकिन जो दो होती हैं वो मैं कभी भी स्विच के अंदर यूज़ नहीं करता। हमारे पास कौन कौन सी, जिस तरह मेरे पास लॉन्ग आ गई, फिर डबल आ गई, फिर फ्लोट आ गई, ठीक है, ये मैं कभी भी इसके अंदर यूज़ नहीं करता। फिर हमारे पास एक आ जाती है बूलियन, ठीक है, तो मैं ये कभी भी इसके अंदर यूज़ नहीं करता एज अ वेरिएबल। तो ये पॉइंट एक इम्पोर्टेंट था जो कि आपको ध्यान में रखना है कि ये हमारे पास स्विच किस तरह से काम करता है, इफ़ किस किस तरह से काम करता है, if else किस तरह से काम करता है, if else if किस तरह से काम करता है, nested if क्या किस तरह से काम करता है और इसका सिंटैक्स क्या होता है। अब इसके प्रोग्राम कुछ देखते हैं क्योंकि प्रैक्टिकल प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है और कौन-कौन से प्रोग्राम हम करने वाले हैं तो वो देखते हैं। तो आइए चलिए प्रैक्टिकल करके देखते हैं, तो प्रैक्टिकल करेंगे तो सही से समझ आएगा अभी। तो मैं यहाँ पे आ गया हूँ अपनी आईडीई में। तो आईडीई में अपनी प्रॉपर वर्किंग अब स्टार्ट करते हैं, प्रैक्टिकली परफॉर्म करना स्टार्ट करते हैं। तो आपने क्या करना है, सबसे पहला काम हम क्या करते हैं, एक न्यू प्रोजेक्ट बनाते हैं। तो न्यू प्रोजेक्ट किस तरह बनाते हैं, फाइल पे जाके न्यू पे जाके यहाँ पे आपने सेलेक्ट करना है जावा प्रोजेक्ट। हो सकता है आपको जावा प्रोजेक्ट ना दिखाए, तो आपने उस केस में क्या करना है, अदर्स पे जाना है, अदर्स पे जाके यहाँ पे सर्च करना है जावा प्रोजेक्ट, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा जावा प्रोजेक्ट, नेक्स्ट पे क्लिक करना है, यहाँ पे प्रोजेक्ट का कुछ भी नाम रख देना है। तो मैं क्या करता हूँ, conditional statement statement class one के नेम से, ठीक है। तो मैंने ये प्रोजेक्ट बना दिया। अब प्रोजेक्ट पे यहाँ पे एरो पे क्लिक करना है, क्लिक करते हैं तो सोर्स पे जाना है, यहाँ पे एरो पे क्लिक करना है। अब सोर्स पे जाके आपने राइट क्लिक करना है, फिर न्यू पे जाना है। यहाँ पे जाके आपने क्या करना है, मैंने आपको दो वेज बताए थे। एक क्या होता है, क्लास पे जाएं, यहाँ पे आप क्लास भी क्रिएट कर सकते हैं और पैकेज का नाम भी इधर ही दे सकते हैं, ठीक है। ये हमने प्रीवियस क्लास के अंदर देख लिया था। अब एक और वे हमारे पास क्या होता है, सोर्स पे जाएं, सोर्स पे जाने के बाद सबसे पहले यहाँ पे पैकेज बना लें, ठीक है। पैकेज का कुछ भी नाम आप रख सकते हैं, एक स्टैंडर्ड होता है पैकेज को नाम देने का, तो अभी तक हमने वो नहीं पढ़ा, तो यहाँ पे सिर्फ इतना देख लेना, पैकेज का नाम कुछ भी रख देना, जब वो हम भी पढ़ लेंगे तो आपने उसी तरीके से ही नाम रखना होता है। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे फर्स्ट, ठीक है, फिनिश कर दिया, ये पैकेज का नाम बन गया। अब आपने क्या करना है, सोर्स पे क्लिक नहीं करना, क्योंकि मैंने इस पैकेज के अंदर क्लास बनानी है फर्स्ट के अंदर। तो फर्स्ट पे राइट क्लिक करो, न्यू पे जाओ और क्लास पे क्लिक कर देना। अब क्लास का कुछ भी नाम रख दो। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे डेमो वन के नाम से मैं क्लास का नाम रख देता हूँ। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे क्लास का नाम प्रोवाइड किया और नीचे देखो यहाँ पे आपको क्या बता रहा है कि आप मेन मेथड बनाना चाहते हैं या नहीं बनाना चाहते। तो मैं क्या करता हूँ, इसको टिक कर देता हूँ। तो वो जो हम लिख देते हैं मेन लिख देते और कंट्रोल और स्पेस बार को प्रेस करते तो हमें मेन मेथड बनाना पड़ता था, तो अभी वो भी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैं फिनिश कर देता हूँ। जब फिनिश करूँगा तो ये हमें बॉयलर प्लेट कोड हमें बना कर दे देगा, ठीक है। अब यहाँ पे प्रॉपर वर्किंग स्टार्ट करते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, एक वेरिएबल बनाता हूँ, int a equal to one, int b equal to two, और यहाँ पे if statement, ठीक है। If statement का सिंटैक्स याद है, उसका सिंटैक्स क्या था, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सिंटैक्स, ठीक है। उसका सिंटैक्स हमारे पास क्या था, इफ़ होता था, हम मेरे यहाँ, यहाँ पर मेरे पास इफ़ होता था, यहाँ पे प्रॉपर ही सिंटैक्स मैं लिख देता हूँ। यहाँ पे मैं मल्टी लाइन कमेंट का यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे मैं लिखता था इफ़, और यहाँ पे मेरे पास होती थी कंडीशन, कंडीशन, ठीक है। अगर ये कंडीशन ट्रू होती थी तो ये वाला कोड हमारे पास एग्जीक्यूट ये कराता था। अगर ये कंडीशन फॉल्स होती थी तो यहाँ पे जाता था ये, और ये हमारे पास ये वाली स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट हो जाते थे। और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ट्रू, क्योंकि जब ट्रू हुआ तो यहाँ पे जाएगा, और अगर फॉल्स, यहाँ पे मैं ट्रू केस लिख देता हूँ, ट्रू के केस में इधर जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फॉल्स केस, ठीक है। ये प्रॉपर इसका सिंटैक्स हो गया। अभी इसको प्रैक्टिकली करना स्टार्ट करते हैं। तो मैं क्या कहता हूँ, अगर दो नंबर जो मैंने बनाए हैं, इफ़, अ, जो नंबर मैंने बनाए थे ए और बी, अगर वो इक्वल हो जाते हैं तो मुझे एक स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करनी है, अगर वो इक्वल नहीं है तो एक स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करनी है। तो उसको मैं किस तरीके से करूँगा, तो वो देखूँ। मैं कहता हूँ इफ़ अगर A equal equal to B है, ये मैंने ऑपरेटर यूज़ किया जो कि प्रीवियस क्लास के अंदर मैंने आपको बताए थे, तो ये किस जगह पे लाई करता है ये भी मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे ये लिख दिया इफ़ की बॉडी हमने बना दी, यहाँ पे मैंने कुछ भी लिख दिया, यहाँ पे मैंने यहाँ पे लिख दिया, इसके अंदर आता हूँ बोथ नंबर और इक्वल, ठीक है। अगर बोथ नंबर इक्वल हुई है तो ये वाली स्टेटमेंट मुझे क्या करेगा, प्रिंट कर देगा। अगर ये इक्वल नहीं हुई है तो फिर क्या होगा, वो जाएगा एल्स पार्ट के अंदर और वो ये वाली स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट कर देगा। ये जो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, तो मैं यहाँ पे क्या लिख देता हूँ, नॉट इक्वल, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, रन और जावा एप्लीकेशन, ठीक है। अब ये देखो नॉट इक्वल, क्योंकि दोनों नंबर इक्वल नहीं थे। ए क्या था हमारे पास वन और बी हमारे पास ऊपर ये वैल्यू हमने प्रोवाइड की थी, बी हमारे पास था टू, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, दोनों की वैल्यू सेम कर देता हूँ। अब देखना कौन सी वाली एग्जीक्यूट होगी। तो जावा एप्लीकेशन ओके, ये देखो बोथ नंबर आर इक्वल, क्योंकि अभी दोनों नंबर सेम हो गए हैं तो ये वाली स्टेटमेंट हमारे पास क्या हो रही है, एग्जीक्यूट हो रही है, ठीक है। अब आपको ये समझ आ गई है कि हमारे पास if else हमारे पास किस तरह से काम कर रहा है, ठीक है। अब आपने क्या यूज़ करना है, अब आपने यूज़ करना है else if, तो वो किस तरह से काम करता है। तो यहाँ पे न्यू क्लास बना लेता हूँ, यहाँ पे न्यू क्लास मैं क्या कर देता हूँ सेकंड, यहाँ पे मैं आया, यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, मेन मेथड बना दिया, मेन मेथड मेरे पास बन गया। फिर मैं यहाँ पे आया int a equal to ten, int b equal to nineteen, और यहाँ पे आ जाएगा इफ़ अगर एक प्रोग्राम ही बना देता है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ write a program to check greater, यहाँ पे लिख देता हूँ ग्रेटर नंबर बिटवीन टू नंबर, ठीक है। दो नंबर है मेरे पास, मैं देखना चाहता हूँ कि कौन सा नंबर ग्रेटर है, तो उस चीज़ के लिए मैं किस चीज़ का यूज़ करूँगा, एल्स इफ का, ठीक है। अब देखो इफ़ अगर मेरे पास ए अगर ग्रेटर हुआ बी से, ये साइन होता है ग्रेटर देन का, ये ग्रेटर का, ठीक है, तो मैं ये वाली स्टेटमेंट को प्रिंट करूँगा एल्स इफ अगर मेरे पास बी बड़ा हुआ ए से, यहाँ पे लिख देता हूँ एल्स इफ, ठीक है, अगर बी बड़ा हुआ ए से, ये वाली स्टेटमेंट मैं एग्जीक्यूट करूँगा। अगर मेरे पास दोनों केस ना हो ये तो एल्स वाले पार्ट के अंदर वो आ जाएगा, ठीक है। अब क्या होगा, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अगर ए बड़ा है बी से तो क्या प्रिंट करो, A is greater, A is greater, और उसके बाद मेरे पास आ जाएगा यहाँ पर मैं यहाँ पे प्रिंट कर दूँगा बी इज़ ग्रेटर, और यहाँ पर अब यहाँ पे एल्स वाला पार्ट आ जाएगा। अब एल्स वाले पार्ट के अंदर हम क्या लिखेंगे, अगर ये वाली कंडीशन भी ना हुई और ये वाली कंडीशन भी ना हुई तो एल्स वाले पार्ट के अंदर आएगा और इसको एग्जीक्यूट कर देगा। मैं यहाँ पे क्या लिखता हूँ, both number are equal, both number are equal, ठीक है। अगर ए बड़ा ना हुआ बी से, बी बड़ा ना हुआ ए से, तो इस केस में एक ही केस बचता है कि दोनों नंबर इक्वल हैं, तो इसको क्या करता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, मैं क्या करता हूँ यहाँ पे रन कर देता हूँ। अब बी इज़ ग्रेटर, क्योंकि हमारे पास जो बी था वो बड़ा था, 19 था, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इसको 100 कर देता हूँ। अब हमारे पास आंसर क्या आएगा, Java application, okay, A is greater, क्योंकि अब ए बड़ा हो गया। अब क्या करता हूँ, दोनों नंबर को मैं क्या करता हूँ, इक्वल कर देता हूँ। अब हमारे पास आंसर क्या आएगा वो आप देखते हैं। Java एप्लीकेशन, इसको मैं ऑलवेज कर देता हूँ, फिर ये मुझे पॉपअप नहीं दिखाएगा। यहाँ पे देखें बोथ नंबर आर इक्वल। इस तरह से हमारे पास if, else if और एल्स हमारे पास काम कर रहा है, ठीक है। अब हमने एक प्रोग्राम भी देख लिया कि दो नंबर आपस में इक्वल हैं कि नहीं, ग्रेटर हैं कि नहीं, तो कौन सा नंबर ग्रेटर है वो हमने चेक कर लिया। अब एक और प्रोग्राम हम देखते हैं जिसमें हम प्रॉपर देख लेंगे कि हमारे पास nested इफ़ हमारे पास किस तरह से काम करता है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ nested इफ़। अब nested इफ़ हमारे पास क्या था, इफ़ के अंदर जो इफ़ आता है तो वो हमारे पास था nested इफ़। तो उसको समझते हैं, उसको समझते हैं एक प्रोग्राम की मदद से। प्रोग्राम कौन सा, कि हमारे पास write a program to check year is leap year और नॉट। अब लीप ईयर क्या होता है उस चीज़ को समझ लो कि फरवरी में हमारे पास जो दिन होते हैं वो कितने होते हैं, 28 होते हैं। तो लीप ईयर वो होता है जो कि उस मंथ में हमारे पास 29 डेज़ हमारे पास होते हैं, तो वो ईयर हमारे पास क्या हो जाता है, लीप ईयर। अब इसको चेक करने के लिए हमारे पास कंडीशन होती है। वो कंडीशन क्या होती है कि अगर मेरे पास ये जो मैं ईयर लिख रहा हूँ, ईयर जो मेरे पास है, मॉडुलस अगर मैं उसका मॉड करता हूँ 4 के साथ तो इक्वल इक्वल टू वो ज़ीरो आना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा और कौन सी कंडीशन होती है, इसके अलावा और भी कंडीशन होती है। वो क्या होती है, इफ़ अगर मेरे पास जो मैं ईयर यहाँ पे लिख रहा हूँ उसका मैं अगर मॉडुलस करता हूँ 100 के साथ और इक्वल इक्वल टू ज़ीरो आता है, ठीक है, तो ये दोनों कंडीशन मेरे पास आ गई लीप ईयर के लिए। एक और थर्ड कंडीशन भी मेरे पास होती है कि अगर मेरे पास ये जो ईयर है उसका अगर मैं मॉड्यूलस करूँ 400 के साथ तब भी वो मेरे पास क्या आए, ज़ीरो आए। तो ये तीनों कंडीशन अगर सेटिस्फाई होती हैं तो वो लीप ईयर होगा, अदरवाइज वो लीप ईयर नहीं होगा, ठीक है। तो उस चीज़ को प्रैक्टिकल करके देखते हैं। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे, अब ईयर जो है वो यूज़र से ले लेते हैं। तो आज की क्लास में आपको ये भी पता चल जाएगा कि यूज़र से इनपुट किस तरह लेते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक क्लास होती है स्कैनर, ठीक है। स्कैनर की मदद से हम क्या करते हैं, यूज़र से इनपुट ले सकते हैं। अब कितने तरीक़ों से ले सकते हैं वो हम देखेंगे स्ट्रीम की क्लास के अंदर, स्ट्रीम के लेक्चर के अंदर, कि हम तीन तरीके से यूज़र से इनपुट ले सकते हैं, लेकिन हम यूज़ करते हैं स्कैनर। अब स्कैनर को क्यों यूज़ करते हैं उधर ही हम डिस्कस करेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, स्कैनर, स्कैनर क्लास आपको इंपोर्ट करनी पड़ती है। तो इंपोर्ट करने के लिए एक तरीका तो ये है, आप क्या करो यहाँ पे इंपोर्ट लिखो और यहाँ से स्कैनर को इंपोर्ट कर लो। तो ये किस पैकेज के अंदर मौजूद है यहाँ पे देख लेते हैं, डॉवा जावा डॉट यूटिल डॉट, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ स्ट्रीम डॉट स्कैनर, ठीक है। तो यहाँ पे इसके अंदर मौजूद नहीं है, यूटिल के अंदर। आईओ के अंदर देख लेते हैं, आईओ डॉट स्कैनर, मुझे ये अभी नहीं मिल रहा, ये किस पैकेज के अंदर है अभी देख लेते हैं। इसको देखने का आसान तरीका है, ये देखो कंट्रोल और स्पेस प्रेस करो, इसने बता दिया कि मैं मौजूद हूँ यूटिल पैकेज के अंदर। कहाँ पर मौजूद है, यहाँ पर ये मौजूद है, ठीक है। तो ये आसान तरीका होता है कि जो भी क्लास मैंने यहाँ पे दी है, कंट्रोल और स्पेस प्रेस करो तो आपको ये दिखा देता है। तो यहाँ पे कुछ भी मैंने इसका नाम रख दिया, तो इसका मैंने ऑब्जेक्ट बनाना है, तो न्यू, न्यू की मदद से हम ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming जो कि हमारा अगला चैप्टर रहने वाला है, उसके अंदर हम देखेंगे ऑब्जेक्ट किस तरह से बनाते हैं। अब हम स्कैनर का ऑब्जेक्ट बना रहे हैं, तो फिलहाल समझ लो ऑब्जेक्ट हम बनाते हैं न्यू की मदद से। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ स्कैनर सिस्टम डॉट इन, ठीक है। यहाँ पे मैंने स्कैनर का ऑब्जेक्ट बना दिया। यहाँ पे मैं आता हूँ, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इंटर ईयर, ठीक है। यहाँ पे ईयर को मैं इनपुट कराऊंगा, ठीक है। अब ईयर वो किस टाइप का होगा, वो होगा स्ट्रिंग टाइप का या फिर इंटीजर टाइप का। ईयर हमारे पास होगा इंटीजर टाइप का, तो मैं क्या करता हूँ इंट, यहाँ पे ईयर का एक वेरिएबल बनाया और यहाँ पे मैं लिख दिया S C dot. S C क्या है, यहाँ पे मैंने यूज़ किया था जो कि ऑब्जेक्ट का नाम था, स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट का नाम था, और इसके अंदर बहुत सारे मेथड्स होते हैं। नेक्स्ट इंट, नेक्स्ट इंट की मदद से हम क्या करते हैं, इंटीजर को इनपुट करा सकते हैं, ठीक है। तो इन तीन लाइन का क्या मतलब है, सबसे पहले स्कैनर का ऑब्जेक्ट बनाया, सिंपल एक स्टेटमेंट लिखी, यहाँ पे मैंने लिखा इंटर ईयर, और इसका क्या मतलब है, इसकी मदद से हम इंटीजर को इनपुट करवा सकते हैं, ठीक है। अब स्ट्रिंग कराना है तो उसके लिए अलग मेथड होगा, ठीक है। अब मेरे पास ये चीज़ आ गई। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इफ़ अगर मेरे पास ईयर, जो कि अभी मैंने स्टेटमेंट आपको कंडीशन बताई थी लीप ईयर के लिए, तो अगर वो डाइविजिबल होता है फोर के, उसका जो मॉड करते हैं वो इक्वल इक्वल टू ज़ीरो आ जाता है, तो वो इसके अंदर आएगा। अभी प्रिंट नहीं कराना लीप ईयर, और कंडीशन भी चेक करनी है। तो ये फर्स्ट कंडीशन हमने चेक करवा दी। अगर ये होती है ट्रू तो ये इसके अंदर आएगा, ठीक है। इसके अंदर आया, इसके अंदर एक और मैंने इफ़ लगाई हुई है, यहाँ पे मैंने कर दिया ईयर का मॉडुलस किया मैंने हंड्रेड के साथ, उसका अगर मॉड आता है ज़ीरो तो इसके अंदर आएगा। अगर ये कंडीशन भी ट्रू हो जाती है, ये कंडीशन भी अगर ट्रू हो जाती है तो इसके अंदर आएगा। इसके अंदर एक और मैं कंडीशन लगा दूंगा जो कि हमारे पास लास्ट कंडीशन है। अगर इसका मॉड्यूलस मैं करता हूँ, उसका मॉड आ जाता है फोर हंड्रेड के साथ, अगर मैं करता हूँ उसका अगर ज़ीरो मॉड आ जाता है तो वो क्या होगा, एक लीप ईयर होगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ लीप ईयर, ठीक है। और अगर ये लीप ईयर नहीं होता तो मैं यहाँ पे आऊँगा एल्स पार्ट के अंदर, एल्स पार्ट के अंदर आऊँगा तो यहाँ पे मैं लिख दूँगा यहाँ पे नॉट अ लीप ईयर, ठीक है। यहाँ पे मैंने क्या किया, राइट क्लिक किया, रन किया, जावा एप्लीकेशन यहाँ पे आ गया। अब कोई भी ईयर हमने इनपुट करना है तो मैं क्या करता हूँ, नाइनटीन करता हूँ और मेरे पास एक मिनट, यहाँ पे मैं कर सकता हूँ नाइनटीन, ये एग्जीक्यूट क्यों नहीं हो रहा, इसमें कुछ गड़बड़ है, एक मिनट इसको कमेंट करूँ और ईयर मैं कर देता हूँ इंट ईयर इक्वल टू के ये, ये चीज़, ठीक है। सेव किया, सेव करने के बाद जावा एप्लीकेशन, एक मिनट, यही बाहर आएगा, ये यहाँ पे गलती है क्योंकि ये इसके साथ है और ये यहाँ पर बाहर आएगा, बाहर भी नहीं, इधर इसके अंदर, यहाँ पर, यहाँ पर आएगा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे रन करता हूँ जावा एप्लीकेशन और नॉट अ लीप ईयर, ठीक है। अब प्रॉब्लम क्यों क्रिएट कर रहा था, क्योंकि यहाँ पे देखना इफ़ यहाँ पे लगी हुई थी, अब ये ब्रैकेट इसकी कहाँ पे ख़त्म हो रही है, यहाँ वाली, ये वाली ब्रैकेट है इसकी, तो मैं इसी के अंदर एल्स पार्ट लगा रहा था, तो वो वाली चीज़ रॉन्ग हो गई थी, तो इस वजह से हमारे पास आंसर नहीं आ रहा था। तो ये ब्रैकेट किसकी है, इसकी, और ये ब्रैकेट किसकी है, इसकी, तो हमने बाहर लगा दिया। अब मैं क्या करता हूँ, यूज़र से इनपुट वाला पार्ट अनकमेंट करता हूँ, तो यहाँ पे इसको ख़त्म कर देता हूँ। हम दोबारा से रन करता हूँ, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे थाउजेंड एटीन not a leap year, ठीक है, ये मुझे दिखा रहा है। तो इस तरह से हमारे पास nested इफ़ हमारे पास काम कर रहा होता है। तो ये था प्रॉपर लेक्चर हमारा if else selection statement का। इससे अगले वाले लेक्चर के अंदर हम लूपिंग स्टेटमेंट के बारे में डिस्कस कर, करेंगे। एक और प्रोग्राम डिस्कस कर लेते हैं जिससे आपकी लॉजिक बिल्डिंग अच्छी हो जाएगी। तो एक और क्लास बनाता हूँ यहाँ पे स्वैप के नेम से, जिसमें हम क्या करेंगे, दो नंबर को स्वैप करेंगे। स्वैप कैसे कि ये देखो मेन मेथड बनाया, मेन मेथड बना के इंट ए की वैल्यू मैंने रख दी टेन और इंट बी की वैल्यू मैंने रख दी फाइव, ठीक है, ये चीज़ मैंने कर दी। अब मैं क्या करता हूँ कि दोनों नंबर को मैंने स्वैप करना है, तो स्वैप करने के लिए लॉजिक मेरे पास क्या होगा, लॉजिक एक ये बन सकती है कि अगर मैं ये चीज़ बोलूँ कि एक और वेरिएबल लूँ, उसे कहूँ कि ए की वैल्यू तू संभाल के रख, ठीक है, ए की वैल्यू बी को दे दूँ और बी की वैल्यू जो मैंने ए की वैल्यू जो टेम्प के अंदर स्टोर की थी वो दोबारा से मैं बी को प्रोवाइड कर दूँ। अब मेरे कहने का मतलब क्या है कि इंट टेम्प इक्वल टू अगर मैं करूँ, इसको मैं ए असाइन कर दूँ। अब मैंने क्या किया, टेम्प के अंदर ए की वैल्यू मैंने रख दी। अब क्या होगा, टेम्प इक्वल टू हो जाएगा टेन, ठीक है, ये चीज़ हो गई।
अब ए की वैल्यू बी में असाइन मैं कर रहा हूँ, ठीक है, ए की वैल्यू बी में असाइन कर रहा हूँ, तो बी की वैल्यू अब क्या हो चुकी है, टेन, ठीक है। एक मिनट, यहाँ पे मैंने क्या किया, ए की मैंने असाइन कर दिया, यहाँ पे ए में फाइव आ जाएगा क्योंकि बी की वैल्यू इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, स्टोर कर रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या आएगा, बी इक्वल टू आ जाएगा टेम्प, जो कि ए की वैल्यू मैंने टेम्प के अंदर रखी थी वो बी के अंदर मैं स्टोर कर देता हूँ। तो यहाँ पे अब देखना आउटपुट क्या आएगी। वैसे तो ए की वैल्यू क्या थी हमारे पास, टेन थी, और बी की वैल्यू क्या थी, फाइव थी। तो यहाँ पे प्रिंट करो ए को और यहाँ पे प्रिंट करो बी को, तो देखना आउटपुट क्या आएगी। जावा एप्लीकेशन, और ये देखना ए की वैल्यू क्या आ रही है फाइव और बी की वैल्यू क्या आ रही है टेन। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे प्लस वाला साइन आप यूज़ करेंगे एरर चला जाएगा क्योंकि ये कंकेटिनेशन हो रही है, ठीक है। तो value of A A is, ठीक है, यहाँ पे मैंने लिख दिया, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ वैल्यू ऑफ बी इज़, ठीक है। ए की वैल्यू क्या थी टेन और बी की वैल्यू क्या थी मेरे पास फाइव। तो मैंने राइट क्लिक किया, राइट क्लिक करने के बाद रन जावा एप्लीकेशन, और ये देखो वैल्यू स्वैप हो गई। जो ए की वैल्यू थी वो बी में चली गई, जो बी की वैल्यू थी वो ए में चली गई। तो यहाँ पे ये स्टेप हो रहा है, ए की वैल्यू टेम्परेरी वेरिएबल मैंने लिया, टेम्प को मैंने दे दिया टेम्प तुम ये पकड़ के रखो, और बी को मैंने क्या किया, बी को वैल्यू असाइन कर दी मैंने जो थी मेरे पास, बी की वैल्यू ए को असाइन कर दी, और जो अब था बी की वैल्यू मैंने टेम्परेरी वैल्यू वेरिएबल को पकड़ाया था, बी क्या करेगा उससे ए की वैल्यू ले लेगा। तो इस वजह से हमने स्वैपिंग का ऑपरेशन हमने परफॉर्म करा लिया है। तो एक और होता है हमारे पास, जो कि हम हमारे पास एक क्वेश्चन भी आता है कि वैल्यू को स्वैप करो लेकिन थर्ड वेरिएबल यानी कि जो हमने टेम्प यूज़ किया है उसको यूज़ ना करो, तो वो भी आप परफॉर्म कर सकते हैं, वो आपका होगा होमवर्क। अगर ना हुआ तो नेक्स्ट क्लास के अंदर देख लेंगे। तो अगर ये समझ आती है तो बहुत अच्छी बात है, कमेंट के अंदर बता देना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय बाय।